हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको Tune in for Love एक कोरियन Love Story Explain करने वाला हूँ। दो लोग एक दूसरे से मिलते हैं पर हालातों की वजह से जुदा हो जाते हैं। एक दूसरे से प्यार तो ये करते हैं पर हमेशा जुदा हो जाते हैं। आज की मूवी बहुत ही ब्यूटीफुल लव स्टोरी है। अलग अलग टाइम पीरियड में बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से हमें ये मूवी दिखाई गई है। तो चलिए इस मूवी को एक्सप्लेन करना स्टार्ट करते हैं। मूवी स्टार्ट होती है और हमारी मेन कैरेक्टर जिसका नाम है मिसू, ये हमसे इंट्रोड्यूस कराई जाती है। मिसू की एक बेकरी है जिसमें वो काम करती है। एक दिन वो ऐसे ही काम कर रही है और वहां से ह्यून गुजरता है। यह हमारा और एक मेन कैरेक्टर है। ह्यून फिर बेकरी में आकर सोया मिल्क मांगता है। इसके अलावा उसे टोफू भी चाहिए। मीसू उसे देखकर डर जाती है क्योंकि ह्यून पहले जेल में था और इसके बहुत सारे चर्चे थे। बेकरी में टोफू और सोयाबीन दोनों नहीं होते तो दूसरे बेकरी में उसे जाने के लिए कहती है। मीसू के साथ इंजा भी काम करती है। इनकी बेकरी में हेल्प करने के लिए इन्हें एक आदमी की जरूरत होती है। इसके लिए इन्होंने बाहर रिक्वायरमेंट लिखी हुई होती है। ह्यून जब इस बेकरी से गुजरता है तो इसे वो नोटिस करता है, पर मीसू जल्दी से इसे निकाल लेती है। ह्यून स्कूल जाता है और टेरेस पर जाकर वो बहुत ही दुखी है, ये हमें दिखता है। इसका रीजन क्या है ये मूवी में नेक्स्ट हमें पता चलेगा। शाम होती है तो ह्यून बेकरी में आता है। वो इंजा और मीसू से कहता है कि वो यहाँ काम कर सकता है, उसे पैसों की जरूरत है। ह्यून अब अच्छे से वहाँ काम करने लगता है। एक दिन ये सब बैठे हुए होते हैं तो ह्यून मेसू और इंजा से पूछता है कि तुम मदर डॉटर नहीं हो ना? इंजा कहती कि नहीं। ये फिर उनकी स्टोरी से सुनाते हैं। मिसू भी कहती है कि मेरी मदर के साथ इंजा काम करती थी। जब वो बीमार पड़ी तो इंजा ने सबको सीख लिया था। उनके गुजर जाने के बाद इंजा ही मेरा ख्याल रखती है। ये मदर डॉटर नहीं है पर इनके रिलेशनशिप कोई मदर डॉटर से कम भी नहीं है। ये दोनों फिर ह्यून से जब वो जेल में था उसके बारे में पूछती है। ह्यून कहता है कि जब मैं जेल में था तब सब डेज सेम थे। रेडियो पर एक शो आता था, उसी वजह से मुझे टाइम पता चलता था। मेरा रूटीन, मेरा खाना पीना सब कुछ एक ही टाइप का होता था। मैंने तब इमेजिन किया था जेल से जब मैं बाहर आऊंगा तो बहुत सारी चीज़ें खाऊंगा। इसी वजह से फर्स्ट सीन में टोफू और सोया मिल्क जैसी चीज़ें मांग रहा था। बहुत सारे दिनों तक ह्यून अच्छे से काम करता है। फिर क्रिसमस आता है। इंजा क्रिसमस के लिए स्पेशल डोनट्स बनाते हैं। ये मिसू और ह्यून दोनों को बहुत पसंद आते हैं। इंजा को आइडिया आता है कि ह्यून को नया हेयर कट देना चाहिए। ये हेयर कट देखकर बहुत सारी लड़कियां ह्यून से अट्रैक्टेड हो जाती है और हमेशा बेकरी के आसपास ही घूमती है। मीसू इनसे जरा जेलस होकर इन सबको भगा देती है। ह्यून और मीसू जब दोनों बात करते हैं तो ये एक ही एज के हैं। अब काम करते वक्त इतना सारा टाइम एक दूसरे के साथ गुजारते हैं। रेडियो पर हमेशा एक शो चलता रहता है, इसी वजह से इस मूवी का नाम भी Tune in for Love है। एक दिन जब बारिश आती है तो एक दूसरे को देखकर ही ब्यूटीफुल स्माइल करते हैं। ह्यून अभी भी मेसू को मैम बुलाता है तो उसे कहती है कि हम दोनों एक ही एज के हैं। मेसू और इंजा इस पर बहुत हंसते हैं। क्रिसमस के लिए क्रिसमस ट्री लगाई जाती है।
ह्यून, मिसू और इंजा ये सब तीनों मिलकर फोटो खींचते हैं। एक दिन इनके बेकरी के सामने अचानक से कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो जाता है। इस कंस्ट्रक्शन से इनका बिजनेस हर्ट हो सकता है। एक दिन ह्यून जब बेकरी में ही काम कर रहा है तभी उसका एक फ्रेंड उसे स्पॉट कर लेता है। ये उसका फ्रेंड जेल में से है। इंजा ने स्पेशल कपकेक बनाए थे, छोटे छोटे बच्चे इसे खाने के लिए आते हैं। ये जो क्रिसमस का माहौल है ये बहुत ही ब्यूटीफुल है, पर ह्यून का फ्रेंड उसे मिलने के लिए आया है तो बहुत ही अनकंफर्टेबल महसूस करता है। ह्यून का फ्रेंड अपने और कुछ फ्रेंड्स को कॉल कर देता है और ये सब ह्यून को लेने के लिए आते हैं। ह्यून का मंथ अभी कंप्लीट नहीं है, पर फिर भी वो इंजा से एडवांस पैसे मांग लेता है। उसके फ्रेंड्स उसे बुलाते हैं तो फ्रेंड्स के साथ चला जाता है। मिसू और इंजा ये दोनों हताश होकर बैठती है। मिसू इंजा से पूछती है, क्या तुम्हें लगता है कि वो वापस आएगा? इंजा कहती है कि शायद आ सकता है। इंजा समझ गई थी मिसू उसे लाइक करने लगी थी। ये सारे फ्रेंड्स अब ड्रिंक करते हैं। एक फ्रेंड एक फोटो निकालता है और टेबल पर रख देता है। ये उनके एक ओल्ड फ्रेंड का है जो अब मर चुका है। ह्यून अब सब याद करता है। स्कूल के टेरेस पर ये सब फ्रेंड्स गेम खेल रहे थे। ये खेलते खेलते ही लड़ाई हो गई और एक्सीडेंटली उनका फ्रेंड ऊपर से नीचे गिर गया। इसी वजह से ये जेल में था। हमने प्रीवियस में देखा था कि टेरेस पर जाकर ह्यून बहुत ही दुखी था, यही वो वजह थी। इस होटल में ये सब फ्रेंड्स दारू के नशे में ही है तो वहाँ एक क्लाइंट आता है और उससे इनकी लड़ाई हो जाती है। ह्यून प्रोबेशन में था, जिसका मतलब है अपने फ्रेंड से उसे नहीं मिलना चाहिए था। पुलिस ने उसे अरेस्ट कर लिया है तो फिर से उसे जेल भेज दिया जाता है। मिसू रात भर बेकरी में ही रुक कर ह्यून का वेट करती है। इसके बाद हम देखते हैं कि डायरेक्टली 5 साल गुजर चुके हैं। ह्यून और मिसू अब फिर से मिले ही नहीं। मीसू और उसकी फ्रेंड यूनिवर्सिटी में एक प्रोफेसर के पास आए हुए हैं। इन दोनों को जॉब चाहिए। यहाँ पर दो ऑप्शन अवेलेबल है, एक रेडियो में जॉब कर सकती है और दूसरा एक लिटरेचर का जॉब है। मीसू लिटरेचर का ही एजुकेशन ले रही थी तो अपने फ्रेंड को कहती है कि तुम वो दूसरा वाला जॉब ले लो, यानी रेडियो वाला। रेडियो वाला जॉब परमानेंट नहीं था, पर फिर भी उसकी फ्रेंड इसके लिए मान जाती है। हमें ह्यून दिखाया जाता है जो अब मूवर्स के लिए काम कर रहा है। हमने 5 साल पहले देखा था कि बेकरी के सामने कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो गया था, इसी वजह से बेकरी बंद पड़ गई। इंजा ने फिर अपना खुद का रेस्टोरेंट खोला और वही वो काम करती है। रात में मिसू उसे मिलने के लिए आती है। मिसू के एजुकेशन के लिए जो भी सब पैसे लगने वाले थे वो पूरी इंजा की सेविंग थी और उसने उसे दे दी थी। मिसू को जॉब लगी है तो इंजा को वो बहुत ही ग्रेटफुल है। मिसू के लिए आज का दिन बहुत ही खुशी का है तो फिर से बेकरी देखने के लिए आती है। ह्यून रात में लाइब्रेरी में काम करता है। उसका ओनर उसे कहता है कि मेरी मदर को घर पर छोड़ कर आओ। जब वो मदर को छोड़ने के लिए जाता है तो बेकरी के सामने से ही गुजरता है और मिसू उसे दिख जाती है। ये दोनों एक दूसरे को देखकर बहुत ही खुश होते हैं। ह्यून कहता है कि यही रुको, मैं जल्दी से इन्हें छोड़कर आता हूँ। वापस आते वक्त ह्यून भागते भागते ही आता है। मिसू उसे पूछती है कि तुम अब क्या कर रहे हो। ह्यून कहता है कि मैंने अपना एजुकेशन कंटिन्यू किया था। मिसू को जॉब लगी है तो ये सुनकर भी वो बहुत ही खुश है। ह्यून इंजा के बारे में कहता है। मिसू कहती है कि उसका रेस्टोरेंट है और हम दोनों कल उसे देखने के लिए जा सकते हैं। ह्यून जरा साइलेंट होता है और कहता है कल मैं मिलिट्री सर्विस ज्वाइन कर रहा हूँ। आज की रात यही एक रात है एक दूसरे के साथ बिताने के लिए। ह्यून फिर मिसू को घर छोड़ने के लिए उसके साथ चलता है। मिसू की बिल्डिंग जब आती है तो नीचे से गुड बाय कहकर जा रहा होता है।
आगे चलकर फिर से वापस आता है। मीसू भी बालकनी में खड़ी होकर उसका वेट ही कर रही थी। ये दोनों मीसू के घर पर डिनर करते हैं और आज लेट हो चुका है तो ह्यून अब यही रुकने वाला है। रात में मीसू ह्यून से कहती है कि मैं तुम्हारे लिए वेट कर रही थी, मुझे लगा कि तुम आओगे। ह्यून उसे जो भी सब हुआ था यह सब कह देता है। सुबह मीसू जल्दी उठती है, अपने लिए एक ईमेल बनाती है। ह्यून दूर जाने वाला है पर फिर भी इस ईमेल के जरिए वो एक दूसरे से बात कर सकते हैं। सुबह होती है तो ह्यून को ईमेल एड्रेस देती है। वो उससे कहती है कि जब तुम वापस आओगे तो यही मैं तुम्हारा वेट करूंगी। ये दूसरे को हक करते हैं पर बहुत ही इमोशनल हो जाते हैं। ह्यून उसे एक किस करता है और फिर एक दूसरे से अलविदा लेते हैं। मीसू आज जब काम के लिए आती है तो अचानक से उसे रियलाइज होता है कि उसने सिर्फ ह्यून को ईमेल दिया था, उसका पासवर्ड उसने उसे दिया ही नहीं। यानी कि एक दूसरे से बात करने का चांस उनका चला गया है। जो रेडियो शो ये दोनों बेकरी में सुनते थे वहाँ भी मीसू एक स्टोरी देती है। इस स्टोरी में ह्यून के लिए वो मैसेज देती है, कहती है कि मेरे घर का जो कोड है यही पासवर्ड है। पर ये शो ह्यून नहीं सुनता। ह्यून बहुत ट्राई करता है अलग अलग पासवर्ड, पर वो फिगर आउट नहीं कर पाता। मीसू जब रेडियो में स्टोरी देती है तो डोनट और टोफू इस तरह से एक दोनों के वो निकनेम देती है। टोफू ह्यून का निकनेम और डोनट मीसुन का। ह्यून शायद कभी भी ईमेल खोल नहीं पाएगा, पर मीसू अपने लाइफ का सब अपडेट्स ईमेल में लिखती रहती है। अब 2 साल गुजर चुके हैं और अपनी सर्विस से ह्यून वापस आ चुका है। वो मीसू के घर पर जाता है पर उसने मूव आउट कर लिया है। एक दिन अचानक से मीसू को ईमेल आता है, ह्यून ने इस ईमेल का पासवर्ड फिगर आउट कर लिया है। इस ईमेल में ह्यून लिखता है कि जब मैं तुम्हारे घर के पास गया तो मुझे पता चला कि तुम्हारे घर का नंबर तुम्हारा पासवर्ड हो सकता है, और उसने वो अकाउंट ओपन कर लिया। ये एक दूसरे से नंबर एक्सचेंज करते हैं। ये दोनों एक दूसरे का हाल पूछते हैं और मीसू कहती है कि मैंने तुम्हें बहुत मिस किया था। ह्यून कहता है कि तुम्हारा आवाज़ सुनकर मेरा डे ब्राइट हो चुका है। ये दोनों डिसाइड करते हैं कि 6 बजे फिर से एक दूसरे को कॉल करेंगे। 6 बज जाते हैं पर ह्यून का कॉल उसे नहीं आता। वो ट्राई करती है पर ह्यून पिकअप नहीं कर रहा। जिस जिम में ह्यून काम कर रहा था इस जिम में फाइट हो गई और फाइट में ह्यून पकड़ा गया। पुलिस ने उसे रोक कर रखा था, उसका फोन भी गिर गया, इसी वजह से वो मीसू से कॉल नहीं कर पाया। मीसू ईमेल लिखने का ट्राई करती है। इस ईमेल में लिखती है कि तुम्हारा कॉल नहीं आया तो मैं इसके लिए ज़रा ग्रेटफुल ही हूँ। इतने साल बीत चुके हैं, मैं लिटरेचर में कुछ करना चाहती थी, बुक लिखना चाहती थी, पर ये कुछ भी कर नहीं पाई। तो अपने आप को एक लूजर समझती है। ह्यून की उसे ज़रूरत थी पर ह्यून ने उसे इग्नोर कर दिया, ऐसे उसे लगता है। ये वो ईमेल लिखती है पर कभी भी सेंड नहीं करती। ह्यून भी ईमेल लिखने के लिए ट्राई करता है, जो भी कुछ हुआ वो लिख देना चाहता है, पर ये ईमेल वो भी नहीं सेंड करता। इसके बाद फिर से 5 साल गुजर चुके हैं। मीसू अब एक पब्लिशिंग कंपनी में काम कर रही है। ये उसे लगता था कि वो एक लूजर है, वो अब वो नहीं है। एक स्टेबल जॉब उसे मिल चुकी है, उसकी लाइफ ज़रा सही चल रही है। मीसू का एक अच्छा बॉस भी है जो उसे पसंद करता है। रात में उसका बॉस उसे बाहर लेकर जाता है। बॉस बहुत ही एक्साइटेड है क्योंकि जो बुक उन्होंने पब्लिश की थी वो नंबर 6 आ चुकी है। मीसू भी इसके लिए बहुत ही एक्साइटेड है। अगर एक दिन मीसू ऐसे ही काम कर रही है तो रास्ते से ह्यून गुजरता है, उसे देख लेता है।
रात तक वो ऑफिस के बाहर ही रुकता है। मीसू बाहर आकर ह्यून से कहती है कि उसे देखकर वो बहुत खुश है। ह्यून बोलता है कि चलो मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहता हूँ। वो उसे अपने अपार्टमेंट पर लेकर आता है। ये वही अपार्टमेंट है जो मीसू की हुआ करती थी। मीसू ये देखकर बहुत ही सरप्राइज्ड है। मीसू अब बहुत सारा टाइम ह्यून के साथ गुजारना चाहती है तो 3 दिनों के लिए छुट्टी ले लेती है। ये दोनों एक दूसरे के लिए कुक करते हैं, बहुत सारी बातें भी करते हैं। ह्यून को फोटोग्राफी करना भी अब पसंद आता है। उसने बहुत सारी फोटोज लगाई हुई है, ये बहुत सालों पहले की भी है। मीसू उससे पूछती है कि फोटो तुमने क्यों लगाई है। ह्यून कहता है कभी कभी मैं मेमोरीज भूल जाता हूँ, जो पास की मेमोरीज थी वो हमेशा के लिए मेमोरीज में मुझे रखनी है। रात में एक दूसरे के पास वो आते हैं। ह्यून कहता है कि जब मैं तुमसे पहली बार मिला था तो तुम डर गई थी, या तुम्हें अब डर लग रहा है? मीसू कहती कि नहीं, और एक दूसरे के साथ इंटीमेट हो जाते हैं। इनकी रिलेशनशिप बहुत ही ब्यूटीफुली डेवलप होती है। एक दूसरे को बुक्स पढ़कर सुनाते हैं, एक दूसरे के साथ बहुत सारा टाइम स्पेंड करते हैं। ह्यून को इंजा से मिलना है, मीसू उसे लेकर भी जाती है, पर मीसू अंदर नहीं आ रही। ह्यून उसे पूछता है ऐसा तुम क्यों कर रही हो? मीसू कहती है इंजा में बहुत सारा पोटेंशियल था, वो एक बड़ी शेफ बन सकती थी, अच्छे से अपनी लाइफ जी सकती थी, पर एक आदमी से उसने शादी कर ली और उसके बाद उसकी स्टेप डॉटर को ही वो संभाल रही है। यह सब मीसू को अच्छा नहीं लगता, तो अब वो इंजू से नहीं मिलती। ह्यून अकेले ही इंजा से मिलने के लिए अंदर जाता है। इंजा उसे देखकर बहुत ही खुश है। इंजा की स्टेप डॉटर ऊपर आकर सिगरेट पी रही है तो मीसू उसे पकड़ लेती है और उसे बहुत डांटती है। अब इंजा और मीसू एक दूसरे से मिल जाते हैं। रात में ये सब मिलकर डिनर करते हैं। ह्यून और उसका फ्रेंड मिलकर एक फोटोग्राफी का स्टूडियो चलाते हैं। ह्यून के फ्रेंड को एक स्टेबल जॉब चाहिए, इसीलिए वो छोड़कर उसे चला जाता है। हमने मूवी में देखा था कि मीसू के फ्रेंड एक रेडियो स्टेशन पर काम करती है। इस रेडियो स्टेशन पर एक फोटोग्राफर उन्हें चाहिए। मीसू ह्यून को रिकमेंड करती है और ह्यून को वहाँ जॉब मिलता है। मीसू जब ह्यून का स्टूडियो देखने के लिए आती है तो वीडियो रिकॉर्ड करती है। वो उससे पूछती है कि तुम जो ये स्माइल करते हो क्या ये फेक है? ह्यून कहता है कि मेरे लाइफ में बहुत ही कम चीज़ें हैं जिन्हें देखकर मैं सचमुच में खुश होता हूँ और तुम उसमें से एक हो। मीसू ये सब सुनकर बहुत शर्माती है। ह्यून मीसू का फोटो निकाल कर अपने स्टूडियो की सीलिंग पर लगा देता है, यानी कि आसमान में जब भी वो देखे तो उसे मीसू ही दिखे। एक दिन मीसू और उसका बॉस बैठा हुआ होता है तो उसका बॉस उसे एक प्लान दिखाता है। मीसू का बॉस उसे एक लोकेशन दिखाता है और कहता है कि ये बेकरी तुम रन कर सकती हो। मीसू को बेकरी पसंद है और उसके बॉस को पता था, तो डायरेक्टली पूरी बेकरी ही मीसू को उसने दे दी है। मीसू भी ये सुनकर बहुत ही खुश है। ह्यून आज काम से जल्दी से आने वाला था। मीसू उसका वेट कर रही थी, पर अचानक से उसके फ्रेंड्स का उसे कॉल आ गया। ह्यून का जो फ्रेंड एक्सीडेंटली मर गया था, आज उसका मेमोरियल है। ह्यून और उसके फ्रेंड्स जाकर हर मेमोरियल डे पर उसकी मदर को पैसे देकर आते हैं। ह्यून छुपके से जब ये रख रहा होता है तो उसकी मदर उसे स्पॉट कर लेती है। उसे पूछती है कि अब तुम क्या कर रहे हो? वो कहती है अगर मेरा बेटा जिंदा होता तो तुम्हारी एज का होता, वो भी अब जॉब कर रहा होता। तुम सब लोगों ने जो भी किया वो बहुत ही गलत था और इसके लिए तुम्हें जेल में होना चाहिए था। ह्यून उसे सॉरी कहता है। उसे बहुत ही गिल्टी महसूस होता है तो बहुत रोता है।
ह्यून अपने फ्रेंड के साथ जब था तो अपना फोन उसके फ्रेंड के यहाँ ही छोड़ कर गया था। मीसू कॉल लगाती है तो ह्यून का फ्रेंड इसे उठाता है। मीसू ह्यून के फ्रेंड से पूछती है कि वो सब कहाँ थे। ये सब कुछ उसे बता देता है। जब रात में ह्यून घर पर आता है तो मीसू यह सब सवाल पूछती है। ह्यून इस सब से डिस्टर्ब होता है। उसे कभी भी इस चीज़ के बारे में बात नहीं करनी होती। वो डायरेक्टली उठता है और घर से बाहर निकलने लग जाता है। मीसू कहती है कि ऐसा मत करो, क्या हुआ? ह्यून बोलता है कि तुम ही एक थी जिसे कुछ भी पता नहीं चलना चाहिए था। उसका फ्रेंड मर गया था, इसी वजह से वो हमेशा गिल्टी महसूस करता है और ये सब चीज़ें वो मीसू से दूर रखना चाहता है। हर आदमी ह्यून को ही दोषी मानता है। ह्यून मानता है कि अगर मीसू को पता चल गया तो अलग नज़र से उसे देखेगी। ये आइडिया वो इमेजिन नहीं कर पाता और डायरेक्टली घर से निकल जाता है। जिस फ्रेंड ने मीसू को बताया था उसे वो बहुत मारता है। उसका फ्रेंड भी उसे मारता है। उसका फ्रेंड कहता है तुम्हें क्या लगता है कि सिर्फ तुम हर्ट हो रहे हो? तुम्हें जो महसूस होता है ये हम भी महसूस करते हैं। मार खाकर डायरेक्टली इंजा के पास आता है। इंजा उसकी मलम पट्टी वगैरह करती है। ह्यून को रेडियो स्टेशन में नई जॉब मिल गई है तो अपना स्टूडियो उसे बेचना पड़ता है। ये स्टूडियो भी मीसू के बॉस ही बाय कर लेता है। ह्यून मीसू से मिल नहीं रहा। अपने स्टूडियो में फिर से वापस जाकर वो मीसू की फोटो लेकर आना चाहता है, पर बॉस ने ऑलरेडी कीज ले ली थी तो मीसू का फोटो भी उसे मिल गया था। ह्यून बॉस के पास आता है। वो कहता है कि शायद मीसू का फोटो अभी भी स्टूडियो में ही है, उसे लेने के लिए जाना है। बॉस कहता है कि नहीं, मैंने वो ले लिया है। बॉस ह्यून से कहता है कि तुम बहुत ही टेंस हो, उसी तरह से मीसू भी है, उसे मेरी तरह जरा लाइट हार्टेड हंसने वाला एक आदमी चाहिए। तुम दोनों अच्छे कपल नहीं हो, मैं उसके लिए सही हो सकता हूँ। बॉस अब मीसू से ही मिलने वाला है। ह्यून उससे पूछता है कि अगर मैं तुम्हें फॉलो करूँ तो क्या तुम मीसू से मिलने वाले हो? बॉस कहता है कि तुम कुछ भी कर सकते हो और गाड़ी चलाने लग जाता है। ह्यून भागते भागते गाड़ी का पीछा करता है। पूरे टाउन में दूर दूर तक गाड़ी का पीछा ही करता रहता है। आगे चलकर मीसू बॉस से मिलती है और ह्यून भी वहां पहुंचता है। गाड़ी में ये दोनों आगे चले जाते हैं। मीसू नोटिस करती है ह्यून उसका पीछा कर रहा है, पर फिर भी वो आगे जाती है। वो रोने लगती है तो बॉस पूछता है कि गाड़ी क्या मैं रोक लूँ? मीसू कहती है कि हाँ रोक लो। ह्यून अभी तक गाड़ी का पीछा ही कर रहा है। मीसू उसके पास जाती है तो उसे हक कर लेता है। मीसू कहती है कि प्लीज़ मुझे फॉलो मत करो, तुम हर्ट हो जाओगे। मीसू को बुरा लगता है पर वो अब मूव ऑन होना चाहती है। हमेशा ह्यून उसे हर्ट ही करता रहता है। एक दिन वो इंजा से मिलने के लिए आती है। ये दोनों बात करती है तो इंजा कहती है कि एक दिन ह्यून हर्ट होकर यहाँ आ गया था। वो मुझसे कह रहा था कि हर एक आदमी मुझे ही दोषी समझता है। इंजा ने एक बार ह्यून से कहा था कि वो उस पर ट्रस्ट करती है, इसीलिए हमेशा वो इंजा से मिलने के लिए आता है। उनका मीसू को ना बताने का माइंडसेट क्या था ये वो समझ जाती है। वो अपना रूटीन कंटिन्यू करती है पर उसका मन नहीं लगता। ह्यून रेडियो में ही काम करता है। आज वही शो चल रहा है जो हमेशा ये दोनों सुनते थे। आरजे ह्यून से पूछता है या कोई नाम है जो तुम मुझे बताना चाहते हो?
इस शो में मीसू का नाम वो दे देता है। एक ब्यूटीफुल रोमांटिक गाना आरजे चलाता है और ये मीसू को डेडिकेट करता है। मीसू ये रेडियो शो सुन रही थी। ये जल्दी से ह्यून से मिलने के लिए निकलती है। टैक्सी लेती है पर आज ट्रैफिक जाम है। वो बाहर निकलती है और जिस तरह से ह्यून उसके लिए भाग रहा था उसी तरह से ह्यून से मिलने के लिए वो भागने लगती है। भागते भागते ह्यून के पास आती है। ये दोनों एक दूसरे को देखकर स्माइल करते हैं और इसी एक ब्यूटीफुल नोट पर ये मूवी एंड हो जाती है। ह्यून के लाइफ में भी प्रॉब्लम्स थी पर मीसू की लाइफ भी कम नहीं थी। इनमें प्रॉब्लम्स आए पर लास्ट में इन दोनों ने रियलाइज किया कि एक दूसरे के बिना ये नहीं जी सकते और लास्ट में एक दूसरे से मिल गए। इसी ब्यूटीफुल मोमेंट पर आज की वीडियो हम खत्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मैं इस तरह की बहुत सारी मूवीज़ लेकर आता रहता हूँ, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकॉन दबाने में मत भूलिए। फिर से मिलेंगे और एक नई मूवी के साथ, तब तक के लिए thank you और आप अपने आप का ख्याल रखिए।